हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में जिया दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबसे लेकर शाम तक की सारी की सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार प्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट एस वीडियो को जदा जदा लाइक और शेयर करें तो दोस्तों सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर बैंक घोटाले पर राहुल गांदी का केंदर सरकार से सवाल अनुरा ठाकुर बोले कुछ लोग अपने पाप दूसरों पर मढ़ना चाहते हैं जियां दोस्तों लोकसवा में कांग्रेस निता राहुल गांदी ने बैंक घोटालों को लेकर केंदर सरकार पर सवाल उठाया सदन की कारेवाई के दुरान उन्होंने केंदर सरकार से बैंक लूटने वालों पर कारेवाही करने की मांग की उन्होंने केंदर से पूछा देस में 50 बड़े बैंक डिफोल्टर कौन है पीम मोधी उनके नाम बताए उन्होंने बैंक लूटने का काम किया है उनके खिलाफ जल्द से जल्द कारेवाही करे राहुल गांदी ने सवाल किया कि पीम कहते हैं कि जिन लोगों ने हिंदुस्तान के बैंकों से चोरी की है तो उनको वापस लाऊंगा पीम मोधी से 50 नाम पूछे अभी तक जवाब नहीं मिला लोगसवा में विपक्ष के नेता नारे लगाते रहे वी वोंट जस्टिस वी वोंट जस्टिस राहुल गांदी के सवाल पूछने के बाद से हंगामा चल रहा है दोस्तों स्लोगन के साथ ही यह कह रहे हैं कि नाम बताओ नाम बताओ दोस्तों बीजेपी की तरब से राहुल गांदी के दौरा सवाल पूछने जाने पर अनुराग ठाकूर ने कहा कि अगर आप नाम जाना चाहते हैं तो आप वेबसाइट पर जाकर जान लीजिए इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का उत्तर प्रदेश में दंगायों की अब खेर नहीं योगी सरकार के ओर्डिनेस को गवर्नर ने दे दी मनजूरी जियां दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजदानी लखनाओ में कतित CAA दंगायों के पोस्टर हटाई जाने के इलाबाद हाई कोट के आदेश के बाद योगी सर सरकार को इसे इस्ताई रूप से लागू करने के लिए अब विदान सबा और विदान परिशन से रिकवरी ओफ डेमेज टू पब्लिक एंड प्राइवेट प्रोपर्टी बिल 2020 पास कराना होगा योगी सरकार को यह कानून इसलिए लाना पड़ा है क्योंकि इलाबाद हाई हाई कोट ने पूछा था कि लखनौ में कथित सी एए दंगायों के पोस्टर किस नियम के तहट लगाए गए हैं हाई कोट ने लखनौ के चौराओं से पोस्टर हटाने का आदेश दिया था इस फैसले को योगी सरकार ने सुप्रिम कोट में चणूती दी सुप्रिम कोट न में फ्लोर टेस्ट के लिए सुप्रीम कोट पहुंची बीजेपी कल हो सकती है सुनवाई जी हां दोस्तों मद्यप्रदेश में जारी सियासी संकट के वी सौमवार को विदानसवा में राजयपाल लाल जी टंडन का अभिवाशन हुआ इसके तुरंत बाद विदानसवा 26 मार् पाटी ने विदानसवा में कमलनात सरकार को अलपमत में बताते हुए फ्लोर टेस्ट की मांग वाली याचिका सुप्रीम कोट में दाखिल की है पूर मुख्यमंतरी शुवरा सिंग चोहान की ओर से दायर इस याचिका में अगले 48 घंटों के वीतर मद्यप्रदेश विदान की गई है इस याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होने की संभावना है इसके बाद दोस्तों रूप करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का SBI Card IPO इशू प्राइज से नीचे खुला शेर 661 रुपे पर हुआ लिस्ट जियां दोस्तों सुमवार को SBI Cards का IPO स्टोक मार्केट में लिस्ट हो गया SBI Card का IPO 12 फिस्दी की गिरावट के साथ 661 रुपे पर लिस्ट हुआ हलंकी IPO का बेस प्राइज 750 से 755 रुपे था मार्केट के हालात को देखते हुए निवेशको को इसके नीचे ही खुलने की उम्मीद थी दोस्तों निवेशको को SBI Card के IPO से निराशा ही हाथ लगी है इसका IPO 2 मार्च को सब्सक्रिप्शेशन के लिए खुला था पांच मार तक इसे सब्सक्राइब करने का समय दिया गया था निवेशको को इस IPO से बड़ी उम्मीद थी क्योंकि इसे भारती मार्केट का इस साल का सबसे बड़ा IPO माना जा रहा था इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का आम आदमी को जल्द मिल सकता है बड़ा फाइदा कम होगी आपके लोन की EMI जहनुस्तों दुनिया में फैली महामारी के खोफ का माहूल है जिसके कारण पूरी दुनिया के शेर बाजारों में गिरावट का सिलसला सजारी है इसी कड़ी में USA Federal Reserve Bank ने बेंचमार्क ब्यासदर को 1 फीज़ दी से 1.25 फीज़ दी था उसे घटा कर 0.25 फीज़ दी कर दिया है RBI Federal Reserve के Global Swap Line Facility का हिस्सा नहीं है लेकिन वित्य बाजार में फ्रीजिंग जैसी इस्तिति से निपटने के लिए उबरते देशों के केंद्रिय बैंक के साथ सहयो करने के लिए वहदरों में कटोती कर सकता है इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का 19 मार्च से शुरू हो रही है Flipkart Big Shopping Days Sell इन स्मार्टफोन पर मिलेगा Bumper Discount जियां दोस्तों देश की सबसे बड़ी e-commerce company Flipkart पर Big Shopping Days Sell 19 मार्च 2020 से शुरू हो रही है दोस्तों यह सेल 22 मार्च तक चलेगी तो इस सेल में आप अच्छा स्मार्टफोन कमदाम में खरीच सकते हैं दोस्तों इस सेल के अंदर आपको Realme, Xiaomi, Vivo, Samsung, iPhone के स्मार्टफोन 10% तक की चूट पर मिल सकते हैं दोस्तों बात करें Realme 5 Pro की तो यह सेल में 11,999 रुपे की शुरुवाती कीमत में खरीदने को मिल जाएगा आपको इसके अलावा दोस्तों Samsung S9 आप 21,999 रुपे में खरीच सकते हैं साथी दोस्तों Vivo Z1X की बात करें तो इस phone को आप 13,999 रुपे में खरीच सकते हैं Apple का iPhone X, X को आप 52,999 रुपे में खरीच सकते हैं इस पर दोस्तों आपको पूरे 35,000 रुपे की चूट मिल रही है इसके बाद दोस्तों रुप करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का आज से बदल जाएंगे डेबिट क्रेडिट कार्ड से जुड़े रूल सार बियाई बंद कर रहा है कई बैंकिंग सेर्विसेज जहां दोस्तो अगर आप credit card और debit card का इस्तेमाल करते हैं तो यह ख़बर आपके लिए बहुत ज़रूरी है भारती रिजोर बैंक ने debit तथा credit card जे होने वाले transactions और को और आसान तथा पहले से अधिक सुरक्षित बनाने के उद्धिशे से दोनों card को issue-reissue करने के नई नियम जा करना होगा कि वे अपने domestic और international card के transaction को disable करना चाहते हैं या नहीं या अगर आप चाहते हैं तो अपने debit या credit card पर इन स्विदाओं को disable भी कर सकते हैं अगर दोस्तो आपने credit और debit card से 16 मार्च 2020 तक online या contactless transaction नहीं किया है तो यह स्विदा बंद हो जाएगी स्विदा को जारी तकने के लिए ज़रूरी है कि हर debit और credit card से 16 मार्च से पहले कम से कम एक बार online और contactless transaction कर लिया जाए इसको लेकर reserve bank की तरफ से 15 जनवरी को notification जारी किया गया था वहीं दोस्तो बैंकों को काड़धारकों को POS ATM online transaction contactless transaction के लिए transactions limit में domestic था इंटरनेशनल दोनों के लिए ही बदल ऐब करने की स्विधा देनी होगी इसके साथ ही बेंकों को कार्ड को switch on और switch off करने की स्विधा भी देनी होगी यानि कि दोस्तो क्यी सारे बदलाव आज से होने वाले हैं इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का चंदर शेकर आज़ाद उर्फ रावन ने लोंच की राजनितिक पार्टी बीएसपी के कई नेताओं ने थामा दामन जियां दोस्तो भीम आर्मी के संस्तापक चंदर शेकर आज़ाद उर्फ रावन ने अपनी राजनितिक पार्टी का एलान कर दिया है दोस्तो चंदरशेकर रावन ने अपनी पार्टी का नाम आजाद समाज़ पार्टी रखा है रविवार को कासीराम की जयनती पर अपनी राजनितिक पार्टी का एलान किया इस मोके पर समाज़वादी पार्टी, बहुजन समाज़वादी पार्टी, कांग्रेस और RLD के अंठ्यानवे नेताओं और कई पूरू मंत्रियों ने आजाद समाज़ पार्टी जोईन की दोस्तो भीम आर्मी संगठन को राजनितिक रूप्त देने के लिए चंदरशकर आज़ाद उर्फ रावन ने 15 मार्च की तारीक सोच समझ कर तै की है दोस्तो आपकी जानकारी के बता दें 15 मार्च काशीराम की जयनती है काशीराम भूजन समाज़वादी पार्टी के संस्तापक थे वह नब्बा के दशक में देश में दलितों के प्रमुख नेता और चहरा भी थे दोस्तो आपकी जानकारी के लिए पता दें दोस्तो चंद्शेकर आजाद उर्फ रावण के पिता एक व्यापपारी है और मा ग्रहनी है चंद्शेकर आजाद उर्फ रावण ने करीब 8 साल पहले साल 2012 में विदे रतन नाम के एक शक्स के साथ भीम आर्मी का गठन किया था इसके बाद दोस्तो रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का गुज्रात राजसभा चुनाओ से पहले कांग्रेश को लगा बड़ा जटका, चार विदायकों ने दे दिया इस्तिफा जिया दूस्तो राज्यसमा चुनाओं से पहले गुजरात कांग्रेस को बड़ा जटका लगा है, कांग्रेस के चार विधाएकों ने इस्तिफा दे दिया है दोस्तो विदानसभा अध्यक्ष राजेंद्र दुवेदी चारों का इस्तिवा स्विकार भी कर चुके हैं कांग्रेस के जिन चार विदायकों निस्तिवा दिया है उनके नाम है मंगल गावित, जेवी काकडिया, सोवा भाई पठेल, प्रद्यूमन जाड़ेजा हैं दोस्तो आपके जानकरी के लिए बिजेपी द्वारा गुजरात राजिसवा चुनाओ के लिए तीसरा उम्मिद्वार मेदान में उतारे जाने के साथ कांग्रेस की धड़कने अब बढ़ गई है कांग्रेस को डर है कि कहीं उसके विदायक भाजपा के पाले में न चले जाएं इसलिए उसने अपने सबी विदायकों को राजस्तान भेज दिया है इसके बाद दोस्तों रूप करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का पीम नरंदर मोदी ने शार्ग सदश्यों को किया एकजूट भारत इमरजेंसी फंड में देगा एक करोड डोलर जियां दोस्तों पूरी दुनिया खोफ के साए में जी रही है दोस्तों विस्वस्वास्ते संगठन इसे महामारी पहले ही घोशित कर चुका है इसी बीच दोस्तों पीम नरंदर मोदी ने इससे निपटने के लिए देशों और वेश्विक इस्तर पर अभियान चलाया है इसी कड़ी में मोदी ने रहीवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये शार्क देशों से चर्चा की इस दोरान पीम नरंदर मोदी ने इमर्जेंसी फंड बनाने की पैशकर्श की उन्होंने कहा कि इससे सभी देश मदद ले सकेंगे पीम नरंदर मोदी ने बताया कि यहाँ एक वोलेंटरी फंड होगा जिसमें सभी देश अपनी मर्जी के मुताबित योगदान दे सकेंगे प्रदान मंत्रे ने कहा कि 10 मिलियन अमेरिकी डोलर यानि की करीब 44 करोर रुपे भारत की और से दिया जाएगा इस फंड के पैसों का सभी शार के देशों के सदस्य जरुरत पढ़ने पर इस्तेमाल कर सकेंगे